बिहार पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2020 इक्कीस नोटिफिकेशन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार बीस के अंतर्गत सीएसबीसी द्वारा चौरासी सौ पंद्रह पदों के लिए जो भर्ती निकाला गया था, जिसके एग्जाम मार्च 2021 में कंडक्ट कराया गया, जिसमें लाखों अभ्यर्थी पार्टिसिपेट किए थे। हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं इसका रिजल्ट कब आएगा, क्योंकि कल रात से ही काफ़ी अभ्यर्थी मैसेज किए, कमेंट किए कि सर इस पर एक वीडियो बनाकर जानकारी दीजिए कि क्या 30 सितंबर 2021 को रिजल्ट आ रहा है, अगर रिजल्ट आ रहा है तो कब आएगा। हम इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं, क्योंकि आपका रिजल्ट का इंतजार खत्म होने वाला है। पहले भी मैंने वीडियो बनाकर जानकारी दिया था कि सितंबर लास्ट तक आपको वेट करना होगा। अगर सितंबर लास्ट तक आपका रिजल्ट नहीं आता है तो आपको अक्टूबर के फर्स्ट वीक तक कम से कम आपको वेट करना पड़ेगा। तो क्या 30 सितंबर को रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा, इस बारे में भी हम लोग बात करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार बीस के अंतर्गत जो भर्ती आया था चौरासी सौ पंद्रह पदों के लिए, जिसका एग्जाम चौदह मार्च 2021 को दो शिफ्ट में और 21 मार्च 2021 को दो शिफ्ट में, जिसमें लाखों अभ्यर्थी पार्टिसिपेट किए थे। एग्जाम होने के बाद रिजल्ट के इंतजार कर रहे हैं अभ्यर्थी। और मैं आपको बता दूं, सीएसबीसी द्वारा इससे पहले इतना समय नहीं लिया गया है रिजल्ट घोषित करने में, क्योंकि पहले ढाई से तीन महीने या मैक्सिमम साढ़े तीन महीने लगता था और रिजल्ट घोषित कर दिया जाता था। लेकिन आप सभी लोगों को पता है कि बीच में लॉकडाउन और ओएसटी का निलंबन, ये दो प्रमुख कारण था जिसमें रिजल्ट में डिले होने का कारण हुआ। ये कोई ऑफिशियली तौर पर सीएसबीसी द्वारा नहीं बताया गया, लेकिन न्यूज़पेपर और अनसोर्स के माध्यम से ये आप जानकारी ले सकते हैं। ठीक, अब यहाँ पर देखिए चौरासी सौ पंद्रह पद है, चौरासी सौ पंद्रह पद है तो इसका रिजल्ट कितना देना है, तो पाँच गुना रिजल्ट देना है, इसकी टोटल बयालीस हज़ार पचहत्तर रिजल्ट देना है। अगर पिछली बार की भर्ती की बात करें तो ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पदों पर भर्ती आया था, जिसमें आपको पाँच गुना रिजल्ट जब दिया गया था तो लगभग अंठावन हज़ार के करीब आपको रिजल्ट दिया गया था, जो कि फिजिकल में लड़के पार्टिसिपेट किए थे। ठीक, और उसके बाद फिर आप देखिएगा 2021 में ही उन लोगों को ज्वाइनिंग भी कराया गया है और ट्रेनिंग पर भी भेजा गया है, जो कि अभी फिलहाल ट्रेनिंग पर हैं। तो इतना बयालीस हज़ार पचहत्तर इस बार रिजल्ट देने वाला है और यही कैंडिडेट का आपको फिजिकल भी होने वाला है। तो फिजिकल भी लंबा चलने वाला है, लेकिन पिछले बार से इस बार थोड़ा कम रिजल्ट देने वाला है, क्योंकि सीट भी कम है, चौरासी सौ पंद्रह पद का ही सीट है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट पर आते हैं तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको रिजल्ट से रिलेटेड कोई अपडेट नहीं है। मैं बता दूं, इससे पहले भी जो भी रिजल्ट का डेट बताया गया है वो ऑफिशियल वेबसाइट पर मात्र रिजल्ट डाला जाता है। जिस डेट में आपको रिजल्ट घोषित किया जाएगा और आपको टाइमिंग में, उसमें मात्र सीएसबीसी क्या करता है, कोई इससे पहले जानकारी नहीं देता है। अभी भी आप फोन कर सीएसबीसी जानकारी ले सकते हैं, क्योंकि सीएसबीसी आपको नंबर उपलब्ध कराता है। कॉन्टैक्ट लिस्ट में जाइएगा तो नंबर उपलब्ध है और वहां से जानकारी ले सकते हैं। कुछ भी जानकारी हो, एग्जाम से रिलेटेड आपको जानकारी हो, रिजल्ट से रिलेटेड जानकारी हो, लेकिन कोई भी कंफर्म जानकारी नहीं दिया जाता है। यही बताया जाता है कि ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आते रहिए, वहीं पर आपको अपडेट किया जाएगा। लेकिन अभी तक आज के डेट में देखिए कोई अपडेट नहीं है। कल रात से ही लोग बोल रहे हैं कि सर तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को रिजल्ट आएगा, तो आखिर कब आएगा और इस बारे में कहाँ से न्यूज़ ये फैल रहा है। देखिए मैं आपको बता दूँ कि रिजल्ट से रिलेटेड मैं एक चैनल बताया था, मैंने बताया था कि कोई भी आपको जानकारी लेना है वहाँ से ले सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं राजीव आरजे बिहारी, और ये आपको डाल चुके हैं, वीडियो पहले भी आपको बता चुके हैं यहाँ से, तो यहाँ से भी आप ले सकते हैं। मैं आपको पहले के वीडियो में बताया था कि लास्ट सितंबर तक आपका हो सकता है कि रिजल्ट घोषित हो जाए या आपको अक्टूबर फर्स्ट वीक तक इंतजार करना पड़े, ठीक। तो यही हुआ है। अभी भी 30 सितंबर 2021 को अनुमान लगाया जा रहा है कि रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। अगर रिजल्ट घोषित किया जाता है तो सबसे पहले मैं आपको बता दूंगा, ठीक, क्योंकि जहां तक मैं जानकारी लिया हूं अभी तक मुझे जानकारी नहीं मिला है मेरे सोर्स के अकॉर्डिंग, लेकिन बहुत से ऐसे हैं जिनसे बात करने के बाद ये पता चला है कि 30 सितंबर 2021 को रिजल्ट घोषित किया जाएगा, ठीक। काफ़ी स्टूडेंट कल रात से ही बोल रहे हैं कि सर इस पर एक वीडियो बना दीजिए कि 30 सितंबर 2021 को रिजल्ट घोषित किया जा रहा है, ठीक। अब उन लोगों के पास कहाँ से किस सोर्स से न्यूज़ आया है मैं इस बारे में नहीं बता दे सकता, क्योंकि मैं अपने सोर्स से जहाँ से न्यूज़ बताता हूँ वहाँ से ही बताया गया था कि लास्ट सितंबर तक आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। अगर लास्ट सितंबर तक घोषित करने में कोई टेक्निकल गड़बड़ी होती है तो फर्स्ट वीक ऑफ आपको अक्टूबर तक रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। तो मुझे भी अनुमान यही लग रहा है कि आपको 30 सितंबर तक रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। अगर रिजल्ट से रिलेटेड फिर मैं बता देता हूं, कोई भी अपडेट अगर अच्छे से चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इनके चैनल पर भी अपडेट दिया जाता है। ऐसे आपको बहुत से चैनल बिहार में है उन पर भी आपको अपडेट दिया जाता है, जिसमें आपको लगता है जो कि सेटिस्फाई न्यूज़ देते हैं, अच्छा न्यूज़ देते हैं, क्योंकि इनके द्वारा पहले भी न्यूज़ दिया जा चुका है कि और वो डेट सही साबित हुआ है, तो वहाँ पर भी आप जाकर देख सकते हैं। मेरे द्वारा ये नहीं है कि मेरे द्वारा ही जो न्यूज़ दिया जाता है उस पर ही आप बिलीव कीजिए, ठीक, क्योंकि मैं आपको पूरे प्रूफ्स के साथ देता हूँ जो भी न्यूज़ देता हूँ और पूरे एविडेंस के साथ देता हूँ। अब यहाँ पर मैं जब तक अपने सोर्स से बात नहीं करता तब तक ये कन्फर्म नहीं बता सकता कि तीस सितंबर को रिजल्ट आ रहा है, लेकिन ये अनुमान जरूर लगाया जा सकता है क्योंकि सभी लोग झूठ नहीं बोलेंगे, ठीक। काफ़ी लोगों द्वारा ये बताया जा रहा है कि तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को रिजल्ट आ रहा है। अब हम आगे बात करते हैं। देखिए, रिजल्ट आने के बाद आपके पास बहुत कम समय बचेगा फिजिकल की तैयारी करने का, क्योंकि जैसे ही आपको रिजल्ट आएगा तो फिर पंचायत चुनाव है। पंचायत चुनाव भी आपको जानते हैं कि जल्दी खत्म हो जाएगा और पंचायत चुनाव दिसंबर आपको लगभग 12 दिसंबर तक पंचायत चुनाव खत्म हो जाएगा। जैसे ही आपको पंचायत चुनाव खत्म होता है तो आपका फिजिकल कंडक्ट कराने शुरू कर दिया जाएगा। अब आप पूछिएगा कि इसमें पंचायत चुनाव कहाँ से बीच में आया, तो देखिए पंचायत चुनाव के चलते बहुत से एग्जाम को आगे पोस्टपोन भी किया गया है, जैसे बिहार दरोगा का ही, बीपीएससी का ही हुआ, बहुत से एग्जाम को पोस्टपोन किया है, तो फिजिकल कंडक्ट कराना पॉसिबल नहीं है। देखिए रिजल्ट में इसलिए डिले किया जाता है कि फिजिकल और रिजल्ट के बीच में ज़्यादा समय ना मिले, और आपको पिछली बार जो समय मिल गया था वो तो लॉकडाउन के कारण मिला था। इस बार भी सीएसबीसी को इस बारे में जानकारी नहीं दे रहा है। जब रिजल्ट घोषित किया जाएगा उसके द्वारा तो जरूर जानकारी दिया जाएगा कि आखिर इतना लेट क्यों हुआ रिजल्ट तैयारी करने में। जब भी ऑफिशियल रिजल्ट घोषित किया जाएगा, आखिर रिजल्ट तैयार करने में इतना क्यों हुआ। जो एसडी वाला निलंबन था जिसमें कर्मचारियों को फिर सीएसबीसी द्वारा बदला गया, वो मुख्य कारण था, या कोरोना का जो लॉकडाउन लागू हुआ वो मुख्य कारण था। तो लॉकडाउन तो बहुत पहले ही खुल चुका है, पूर्ण रूप से आपको सीएसबीसी काम कर रहा है, तो अभी तक रिजल्ट क्यों नहीं आया। या ये भी मुख्य रूप से मैं जहां तक अनुमान लगा रहा हूं कि ये सरकार का टेक्टिक होता है कि जितना डिले करे, क्योंकि अभी पिछले वाले ट्रेनिंग कर रहे हैं ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी वाले, ट्रेनिंग लंबा चलता है, तो जब तक उनका ट्रेनिंग नहीं खत्म होता तब तक इन लोगों को कैसे ट्रेनिंग पर भेजा जाएगा। तो इन लोगों को भी उतना दिन लगभग लगा दिया जाता है, क्योंकि ये दो हज़ार बीस में भर्ती आया और बिहार का कोई भी भर्ती ढाई से तीन साल लगा ही देता है, लगभग ढाई साल लगा देता है। तो ये भी कोई नया बात नहीं है, आप सभी लोग जानते हैं कि बिहार का रवैया क्या है, यहाँ के कोई भी भर्ती कोई भी आयोग का रवैया क्या है, ठीक। और इसके खिलाफ जब भी आवाज़ उठाओ तो आप जो आवाज़ उठाते हैं उनको भी आवाज़ दबाने की कोशिश किया जाता है, लेकिन फिर भी डटकर एकता बनाकर इसके प्रति आवाज़ आपको उठाना पड़ेगा, ठीक। मैं आपको क्या बोल रहा हूँ कि जो आपको दौड़ है, गोला फेंक है, ऊंची कूद है, इसी पर आपका मेरिट बनने वाला है, क्योंकि फिजिकल में सौ अंक होते हैं और सौ अंक में ही आप ज़्यादा नंबर लाइएगा उसके अकॉर्डिंग मेरिट बनेगा। आपको पता है कि पेपर भी वायरल हुआ था, विपक्षी दल के नेता भी आपको ट्वीट किए थे, उस बारे में भी कोई भी संज्ञान अभी तक नहीं लिया गया था सीएसबीसी द्वारा और नहीं लिया गया। रिजल्ट आते आ, आने के बाद ये पता चलेगा कि कहाँ पर क्या हुआ है और रिजल्ट आने के बाद ही मैं आपको कुछ बता सकता हूँ प्रूफ के साथ कि किस जिले में क्या हुआ है, ठीक। क्योंकि रिजल्ट आने के बाद सब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता है। पहले भी मैंने आपको बता रखा हूँ, पहले भी मैं आपको बहुत से मीडिया चैनल को बता दिया था रिजल्ट आने के बाद कि यहाँ ये हुआ था, लेकिन आपको एकजुट होना पड़ेगा। पिछली बार लॉकडाउन था, इस बार कोई लॉकडाउन नहीं है। ऐसा कुछ होता है तो आपको आंदोलन करने के लिए भी तैयार रहना पड़ेगा, ठीक। तो रिजल्ट का इंतजार कीजिए, जब भी रिजल्ट आता है कुछ देर पहले मैं आपको बता दूंगा, ठीक। तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को डेट जो बताया जा रहा है लोगों द्वारा, उन पर भी आप बिलीव कर सकते हैं, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, इसका तैयारी आप जरूर कीजिएगा, दौड़ का तैयारी आपको अभी से कर देना होगा। जिनको लग रहा है कि हम अपना रिटन एग्जाम निकल जाएगा, क्योंकि इस बार टफ कंपटीशन है, सीट की संख्या कम है, अभ्यर्थी पिछली बार की तरह ही है और क्वेश्चन का लेवल भी पिछली बार की तरह ही है या उससे ज़्यादा ही आप कर सकते हैं, लेकिन पेपर भी वायरल हुआ है, ये भी आपको नकारा नहीं जा सकता है। तो मन लगाकर तैयारी कीजिए, क्योंकि फिजिकल पर ही आपको do and die वाला आपको हाल हो जाता है, करो या मरो वाला, क्योंकि उसमें ही नंबर आपको ज़्यादा लाना।